लोयाबाद में सुचारू डंग से माड़ा का पानी सप्लाई नहीं होनी की वज़े से लोयाबाद एकड़ा के दरजनू लोगों ने गुरुआर की सुबेद दस बज़े के करीब करकेन पानी टंगी पहुँच कर नियमित रूप से पानी सप्लाई को लेकर प्रदुशन किया मौके पर कोई भी माड़ा कर में मौचूद नहीं थे प्रदुशन कारियों की बस एक ही मांग थी कि पिछले दू महीने से लोयाबाद और एकड़ा के लोगों को नियमित जलापूर्ती नहीं हो रही है एक तो पांच दिनों के बाद लोयाबाद का नंबर आता है उस पर भ गुरो होता देख पुटकी के सहाय कवर ने रिक्षक ने बताया कि माड़ा के अधिकारी से बात हुई है एक दो घंटे में लोयाबाद में पानी की सप्लाई कर दी जाएगी और दो दिन के अंदर खराब मोचर को बदल कर नया मोचर भी लगवा दिया जाएगा यहां इसलिए आए क्योंकि हम लोग पानी खुलाने के लिए अकल भी आए थे कि हम लोग पानी खुले लेकिन ऐसा हो नहीं पाए यह च्छप मतलब यह छे दिन से पानी कंटीनू ने हम लोगों को नहीं मिल रहा है तो क्या अस्वासन मिला है कि आज खुलेगा अब बोला गिया है हमारे फुटकी के ठाने वाले बोले है सर रंजन सर कि आपको पानी खुलेगा तो हम बोले ठीक है तो हम लोग आज भार देख लेते हैं ने तो फिक कला हम लोग आंसन में रहेंगे यही पर नहांदान देंगे पुरा लोयाबाद का करते कि क्या नाम मैं कि अधर लोयाबाद के लिए पानी नहीं सप्ला हो रहा हुआ उसी का कुछ समस्याएं थी तो जाकिर से बात ही तो बोले है कि मोटर खराब है जो कि दो दिन का टाइम लिया है दो दिन पे बाद फिर मोटर चालू हो जाएगा तो कंटीनिम पानी हो जाएगा अब एक झालू झालू झालू